Hii guys, welcome और welcome back to my channel. मैं हूं Tamalika Pattanayak, आप लोगों के साथ और एक्साइटिंग वीडियो शेयर करने वाली हूँ। थंबनेल और टाइटल देख के आपने पता कर लिया होगा ये किस पे होने वाला है। हाँ, ये होने वाला है saraswati puja makeup look number 2। आप लोगों के साथ वही शेयर करने वाली हूँ। ये जो नेक पीस मैंने वेयर किया, this is from Pekham jewellery. उनका मैं इंस्टा लिंक नीचे दे दूंगी और फेसबुक भी, आप उनसे परचेज कर सकते हैं आपको अगर ये पसंद आया तो। वीडियो से आने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो करके रिवर कर दो, इस फ्री और हमें अच्छा भी लगता है। ज़्यादा लेट ना करते हुए जल्दी से वीडियो की तरफ चलते हैं।
मैंने लिया है कामा का rose water और उसको अपने पूरे फेस में स्प्रे कर दूंगी एंड उसको हल्के हाथों से मसाज कर दूंगी। एंड मेकअप से पहले आपको पता है skin prep is must. Next मैंने लिया है निविया का ये सॉफ्ट मॉइस्चराइज़र एंड उसको मैंने पूरे अपने फेस में डॉट इन मोशन में लगा के मसाज कर दूंगी। एंड दिन में आप निकल रहे हो तो saraswati puja के लिए ऑब्वियसली दिन में ही निकलोगे, तो आप सनस्क्रीन लगाना मत भूलना, वो बिल्कुल एसेंशियल है। नेक्स्ट मैंने लिया एल्फ का कंसीलर और आज मैं पहले अपना आई मेकअप करूंगी, उसके बाद बेस एंड कंसीलर से मैं अपना आईलिड प्राइम कर ले रही हूँ। As you can see beauty blender से मैं अच्छे से उसको ब्लेंड करूँगी एंड ब्लेंडिंग इज़ मस्ट, जितना अच्छे से ब्लेंड करोगे मेकअप उतना फ्लॉलेस रहेगा। नेक्स्ट मैंने लिया makeup revolution का ये Patricia palette और एज अ ट्रांजिशन शेड मैंने लिया है लाइट ब्राउन कलर को उसी पैलेट में से और उसको मैं अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ एज अ ट्रांजिशन। और मैंने देन नेक्स्ट मैंने ली इस ब्लू कलर को, ये काइंड ऑफ दिस ब्लू मेरे साड़ी के साथ बहुत अच्छा मैच कर रहा था, इसीलिए मैंने सोचा इस ब्लू को यूज़ करूँ। ये नेवी ब्लू नहीं है, इस ब्लू को कैसे डिस्क्राइब करूँ I have no idea. And उसको मैंने अपने पूरे आईलिड में देते हुए क्रीज लाइन के पास अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ ब्राउन शेड के साथ। नेक्स्ट मैंने सेम ब्राउन शेड को अपने लोअर लैशेस में अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। नेक्स्ट मैंने लिया प्लम का ये kajal, उससे मैं अपने अपर वाटर लाइन और लोअर वाटर लाइन को अच्छे से टाइटन अप करूँगी। एंड देन एक ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से लोअर लैशेस में अच्छे से ब्लेंड करूँगी ब्लैक kajal को। स्मोक आउट कर रही हूँ एज यू कैन सी नीचे वाला पोर्शन जो, जो बहुत ज़्यादा अच्छा है। नेक्स्ट मैंने लिया है मेबलिन का ये colossal mascara एंड उसको मैं अच्छे से डबल कोट कर रही हूँ। आप विदाउट लैशेस भी जा सकते हैं, अप टू यू। मैं
सेम तरीके से मैं दूसरा आई भी कंप्लीट कर लूँगी विथ आई लैशेज। नेक्स्ट मैंने लिया है बेस के लिए ये swiss beauty का ये highlighting primer.
ये highlighting primer बहुत ज़्यादा अच्छा है एंड आपके फेस में एक इंस्टेंट ग्लो और बहुत अच्छा एक मॉइस्चराइजिंग फील देता है, इसीलिए मुझे ये हाईलाइटर प्राइमर बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है swiss beauty के तरफ से। एंड उसको मैंने अपने फेस में लगा दिया। नेक्स्ट मैंने ले रही हूँ मिस क्लेयर का ये orange corrector एंड उसको मैं अपने जहाँ पे भी नो थोड़ा सा डार्क स्पॉट या आप डार्क सर्कल्स कैंसिल आउट करना चाहते हैं वहाँ पे मैं लगा रही हूँ as you can see colour correcting के लिए, स्पेशली पिगमेंटेशन और डार्क स्पॉट्स के लिए। देन मैं एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर दे रही हूँ सेम ब्यूटी ब्लेंडर से एंड आपको बहुत धीरे धीरे अच्छे से ब्लेंड करना है, तभी आपका मेकअप बहुत ज़्यादा फ्लॉलेस और अच्छा दिखेगा। ब्लेंड के लिए हमेशा मेरा यही टेक्निक होता है। नेक्स्ट मैंने लिया है एल्फ का ये satin foundation in the shade 330 cashew and उसको मैं पूरे फेस में अच्छे से ब्लेंड करूँगी। प्लीज़ फाउंडेशन लगाते वक्त अपने ईयर्स और अपने नेक को मत भूलना, वरना दोनों कलर बिल्कुल डिफरेंट दिखेगा। जस्ट आपको पेशेंस के साथ 1.20 सेकेंड तक ब्लेंड करना है और कुछ नहीं। नेक्स्ट मैं सेम एल्फ का कंसीलर एज अ हाइलाइटर उसको मैं कंसीलर को जहाँ पे भी मुझे हाईलाइट करना है, जो जो पार्ट यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि लाइटर कंसीलर है and you know the drill that मैं अच्छे से उसको ब्लेंड करूँगी सेम प्रोसीजर से। नेक्स्ट मैंने लिया है पैक का ये H D banana loose powder and उसको मैं जहाँ जहाँ पे भी कंसीलर लगा था उधर लगा दिया है एंड ऐसे ही छोड़ दूँगी। नेक्स्ट मैंने लिया एल्फ का ये आईब्रो मस्कारा जेल जिस जिससे मैं अपना आईब्रो अच्छे से ड्रॉ कर रही हूँ और इवनली स्प्रेड कर दे रही हूँ। नेक्स्ट मैंने जो भी मैंने पाउडर लगाया था अपने फेस में उसको अच्छे से बफ आउट कर दे रही हूँ और इससे मेरा कंसीलर भी सेट हो गया और मेरा फेस भी। नेक्स्ट मैंने लिया है contour shade Wet n Wild की तरफ से और उसको मैं अपने यूजुअल प्लेसेस में ऐसा you know थोड़ा सा शार्पन दिखे इसीलिए नोज़ के पास जॉ लाइन में अच्छे से लगा रही हूँ, थोड़ा सा फोरहेड में। देन ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से अच्छे से मैं उनको ब्लेंड कर दूँगी ताकि हार्श लाइन बिल्कुल मेरे फेस पे ना रहे, अच्छे से स्मूथ और अच्छा वाला इफेक्ट आए मेरे फेस पे। और पर्सनली मुझे कॉन्टूर लगाना बहुत पसंद है जिससे मेरा डबल चिन बिल्कुल छुप जाता है। नेक्स्ट मैंने लिया है शुगर का ये ब्लश coral climax और उसको मैं एज अ कॉन्टूर ही उसको अप्लाई करूँगी क्योंकि मुझे अपना फेस थोड़ा लिफ्ट अप दिखाना है, थोड़ा सा नोज़ में। नेक्स्ट मैंने लिया है faces canada का ये setting spray और उसको अपने पूरे फेस में स्प्रे कर दूँगी। नेक्स्ट मैंने लिया है Wet n Wild highlighter precious petals और उसको अपने फेस के हाईएस्ट पॉइंट्स में, अपने नोज़ में, cupid bow, chin, brow bone and थोड़ा सा फोरहेड में एंड ऑब्वियसली आईज के इनर कॉर्नर पे भी। एंड नेक्स्ट मैंने लिया के ब्यूटी का ये lipstick in the shade papped और उसको अपने पूरे लिप्स में लगा दूंगी। सारे प्रोडक्ट्स के लिंक डिस्क्रिप्शन में होंगे, ज़रूर चेकआउट कर लेना। नेक्स्ट मैंने लिया है लॉरियल का ये signature lipstick in the shade 116 और उसको अपने लिप्स में लगा दिया है। इसी के साथ मेरा आज का मेकअप लुक कंप्लीट होता है।
अगर आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगे please like share and subscribe. वहाँ पे एक छोटा सा bell icon होगा, उसको भी प्रेस कर देना ताकि जब जब भी मैं नए वीडियो अपलोड करूँ यू विल गेट नोटिफाइड. तब तक के लिए मैं चलती हूँ, बाय गाइस।